पिछले कुछ साल से मेरा अनुभव हुआ है चूँके मैंने कुछ फिल्में की हैं एक फिल्म थी तारे जमी पर और अभी हाली में मेरी जो फिल्म आई है त्री इडियेट्स ये दोनों फिल्में एजुकेशन के टॉपिक पर हैं तो लहाजा मैं इस वज़े से मैंने काफी रिसर्च की एडियूकेशन के उपर और कुछ चीजें मेरे सामने आई हैं और वो चीजें मैं आपके सामने रखना चाहरा हूँ आज हैं पैरेंट्स हैं एडियूकेटर्स हैं टीचर्स हैं बच्चे भी हैं हो सकता है पता नहीं मैं कितना सही बोल रहा हूँ गलत बोल रहा हूँ लेकिन मेरे कुछ विचार हैं जो मैं आपके सामने रखना चाहूंगा एडियूकेशन से जो जिनका संबंद है और वो ये के सबसे पहले तो हर बच्चा खास होता है ये मैंने डिस्कवर किया अपने रिसरच में हर बच्चा खास होता है हर बच्चे में हमारी तरह आपकी तरह और हमारी तरह हर बच्चे में कुछ न कुछ काबलियत होती है कुछ न कुछ कमजोरी होती है मुझ में भी कमजोरी है काबलियत है आप में भी कुछ न कुछ काबलियत और कमजोरी है और हर बच्चे में कुछ न कुछ कमजोरी और काबल چیز میں خوشی ملتی ہے وہ हमें उसको हेल्प करना है कि हमוס उसको ढूंड सके और उसमें हमें सपोर्ट करना है और जो उसकी कमजोरी है उसमें हमें उसको सपोर्ट करना है मुझे अकसर एड़िकेशन इंस्ट्टिट्ट्स मुझे बोलते हैं कि हम हमारे स्कूल में सारे बच्चे पास होते हैं हमारे स्कूल में सारे बच्चे फॉर्स्ट आते हैं या हम जो बोर्ड एक्जाम में उसमें हमारे सारे बच्चे पास होते हैं मुझे एक सवाल पूछना है कि हमारे कितने बच्चे खुश है सबसे बड़ा सवाल मेरा यह है Harmony of a children are happy और वो जो happiness quotient है ना वो मेरे लिए सबसे एहम है क्योंकि देखिए पढ़ाई लिखाई तो हम सीखी लेते हैं जब मुझे कोई चीज सीखी नहीं होती है तो मैं कुछ न कुछ करके सीखी लेता हूं हमारी फिल्म three idiots जब release होने वाले थी release से पहले हमने कई screenings रखे थे test screening जिसको हम कहते हैं जिसमें कि हम audience जैसे आप लोग है उनको बलाते हैं फिल्म दिखाते हैं उनसे पूछते हैं कि फिल्म कैसी लगी ऐसे एक test screening हमने किया था बंबई में एक factory में कारिगर लोग काम करते हैं तो करीब 25-30 कारिगर आये थे उस screening में screening के बाद उनका एक कारिगर था उसने मुझसे एक सवाल पूचा उसने मुझसे ये पूचा आप लोगने फिल्म देखी है three idiots उसमें उसने मुझे एक सवाल पूचा जो बहुत कमाल का सवाल था उसने मुझे ये सवाल पूचा है के sir picture के अंत में हमें पता लगता है के आप तो रंचोड़दास थे ही नहीं रंचो तो थे ही नहीं आप तो certificate तो आपको मिला नहीं वो तो जावेज जाफरी को मिल गया तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए इतने बड़े patents 400 patents जापानी लोग आपके पीछे पड़े हैं तो आपको certificate तो मिला नहीं तो आप इतने बड़े scientist कैसे बन गए बहुत ही एहम सवाल है ये बहुत ही important सवाल है और ये जो मद्दा है उसके heart में जाता ही कि जब मैं exam के लिए रट के जवाब देता हूँ और वो जवाब में मुझे number मिलते हैं और मैं pass हो जाता हूँ तो मेरे हाथ में एक परचा आता है जो मुझे कहता है कि मैं पड़ा लिखा हूँ लेकिन वाकई में पड़ा लेका हूँ या नहीं यह अभी तक में को शोर मालूम नहीं है लेकिन जब आप knowledge चाहते हैं कि आपको मिले विद्या मिले आपको तो फिर वो कागज का माइने कुछ होता नहीं है तो मैंने उसको जवाब में दो सवाल पूछे मैंने बोला उसको कि भाईया आपको क्या लगता है मैं अच्छा एक्टर हूँ उसने बोला हाँ देश भर में आप सब लोग मानते हैं आपको आप अच्छा एक्टर है मैंने उससे का कि भाईया मेरे पास कोई अच्छे cutter हैं, आपके जो boss मुझे बताते हैं कि आप उनके main cutter हैं और आपकी बड़ी इज़त करते हैं वो आपके अपास कोई परचा है, certificate है जो मुझे बताता है कि आप cutter हो उसने मुझे बोला नहीं sir तो मैंने मुझे बोला आपका जवाब आपको इधर ही मिल गया education is beyond marks, education is beyond grades, education is what you learn और मेरी इच्छा है कि हिंदुस्तान में हम education को इस नजरिये से देखें कि हम अपने बच्चों को वाकई शिक्षा दें और शिक्षा हम खुशी से दें क्योंकि शिक्षा में सिर्फ ग्यान नहीं होता शिक्षा में एक और चीज मिली भी होती है वो यह है कि हम अपने बच्चों को develop करते हैं as human beings आगे चलके वो जिंदगी में अच्छे इंसान बने आगे चलके वो अपने पैरों पे खड़े रह सके आगे चलके वो इज़त की जिंदगी जी सके आगे चलके वो दूसरों के बारे में ध्यान रखे आगे चलके वो किसी के चहरे पे मुस्कराहाट ला सके आगे चलके वो किसी की मदद कर सके This is what we should develop of our children यह मेरी feeling है मैं जहां भी देखता हूँ यह मेरे साथ भी हुआ है जब मैं छोटा था जब से हमारे बच्चे छोटे होते हैं जब से बच्चे पैदा होते हैं बच्चा घर आता है हम बच्चे को बूछते हैं भई मार्क्स कितने मिले हैं पूरस्ट आयके सेकंड है, भूलता है सेकंड, सेकंड आये तो, अरे, फस्स नहीं है Wenn I Don't I am, I said in 10th, तो हालत ही बुरी हो जाती बच्चे को लगता है यार, यह फस्स बारा जरूरी है उसको रेस में हम पुछते हैं तु में सेकंड है, इसमें रेस में सेकंड है उसमें भी हम बच्चे को पुछने है रहे बेटा first राएकल आए मतलब parents चिला रहे बेटा भागो मतलब nibu लेके भागो तो उसमें होता क्या है कि बच्चे को लगता है यह बड़ा जरूरी है मेरे parents को हमेशा मेरे parents मुझे एक ही सवाल पुछते है मैं first आया कि नहीं। उसके जहन में ये बात बैढ़ जाती है। कि मेरे को अववल आना है, मेरे को compete करना है, मेरे को बाकी लोग से आगे निकलना है। Teachers भी यही सवाल उसको पूछते हैं, आम तोर पे, मेरे साथ हुआ है। होता क्या है कि जब वो बच्चा 21 साल का होता है, तो वो बड़ा selfish हो जाता है। और उसको selfish हमने बनाया है, हमारी system ने बनाया है। वो अपनी बारे में सोचता है, और किसी के बारे में नहीं सोचता है। क्योंकि यह हमने उसको train किया है, बचपन से, बचपन से हमने उसको यही train किया है, कि बेटा तुम पहले आना, बाकी सब लोग को भूल जाओ. तो जब वो नौजवान बनता है, तो उसका नजरियां society की तरफ यही हो जाता है, कि भाईया मुझे आगे बढ़ना है, बाकी सब, by hook or by crook, I must succeed, I don't care about anybody else. मेरा यह दिल कहता है, मेरा यह दिल चाहता है, कि अगर हम, जितने यहां parents हैं, adults हैं, youngsters हैं, जो कल जाके parents बनेंगे, अगर हम अपने बच्चों को यह सीख दें, जब वो छोटे हैं, जब वो घर आए, हम उसको यह सवाल पूछें, यह नहीं पूछें कि मार्क्स कितने मिले, उसको यह पूछें, कि बिटा आज तुमने किसकी मदद की, आज तुमने किसके चेहरे पर मुसकराहट लाई, अगर हम उसको यह पूछें, तो उसको यह लगेगा, कि यार जरूरी यह है, मेरे पेरिंट्स मुझे हमेशा यह पूछते हैं, मार्क्स का तो अभी पूछते नहीं, वो मुझे से यह पूछते हैं, कि भईया, तुमने किसको हेल्प किया आज, तो हेल्प करना लोगों को, लोगों के बारे में सोचना, लोगों के चेहरे पे मुस्कराहट लाना, यह मेरे पेरिंट्स के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है, साइकलोजिकली वो इस चीज़ के साथ बड़ा होगा, स्कूल वो ही जाएगा, पढ़ाई लिखाई वो ही करेगा वो, उसका नजरिया थोड़ा बदल जाएगा, जब वो नौजवान, जब वो बच्चा नौजवान बनेगा, 21 साल का होगा, और सारे बच्चे उस उमर के जब 21 साल के होंगे, हमारी सुसाइटी चेंज हो जाएगी, क्योंकि तब, क्योंकि तब हमारी सुसाइटी में ऐसे नौजवान होंगे, जो खुद के बारे में नहीं सोच रहे हैं, दूसरों के बारे में सोच रहे हैं, तो मुझे लगता है कि सबसे बड़ी चीज़, जो हमारे एजुकेशन सिस्टम में, मैं देखना चाऊंगा, जो मैंने अपने स्कूल लाइफ में नहीं देखी, कि हमको ये एहमियत इस पे दी जा रही है, कि हम अपने आसपास के बच्चों को कितना हेल्प कर रहे हैं, ये एक बहुत बड़ी तबदिली अगर आ जाए, तो मुझे लगता है कि हमारा देश बहुत सुदर सकता है, बहुत बदल सकता है.